हलो स्टुडेंट कैसे आप होप अच्छे होंगे तो आज हम डिसकस करेंगे kingdom planty में यह बो प्लांट होते है जब को रिप्रोडक्टर और जिनमें होता है, reproductive organ जिसमें होते हैं, जैसे आपने crypto games पढ़ा था ना, कि जिसमें well defined reproductive organ जो नहीं होते हैं, तो यहां पर reproductive organ इसमें होगे, reproductive parts इसमें होगे, और they are responsible for the production of a seed, क्योंकि seeds जो ड्वर्प होता है, वो reproductive reproduction, sexual production के द्वारा ही वो seeds जो पैदा होता है, अब seed के अधार पर अगर हम इसको देखें, तो seed के अधार पर यह two types में आ जाते हैं, एक जिनमें जो seed होते हैं, वो naked seed होते हैं, यनकी उनके seed आपको ऐसे ही दिख گे हैं, naked seed होते हैं, और दूसरे जो होते हैं, वो इसके अंदर होते हैं, in closed in a fruit, fruit के अंदर होते हैं, और फिर वो बहाँ से बाहर जो निकलते हैं, वोह आपको नेक जोगों नहीं देते हैं तो इसके वेशनिस के अधार पर यहां पर हमारे पास यह तूट तैपस के फैनरोगेंज्स हैं एक है जीमनोजपरम जीमनोजपरम और सेकेंड है एंज इस पर यहसीड के अधार के उपर है जिमनो देखो जिमनो यहां पे टू वर्ड है जिमनो और स्पर्मा तो यहां पे जिमनो का मतलब होगा नेक्ट and sperma का means होगा seed तो यह दो कि इसमें जो seed होगे दियार naked वो आपको ऐसे ही दिख जाएंगे और यह जो plant होते हैं दियार perennial perennial plant होते हैं मतलब यह अपना life cycle जो है वो बहुत सालों में complete करते हैं एक साल में दो साल में नहीं करते हैं दो सालों से अधिक सालों में जो है यह अपना life spell जो हो complete करते हैं perennial होते हैं यह और evergreen होते हैं evergreens means सदा वाहर होते हैं और बुड़ी plant होते हैं बुड़ी means यह आपको woods जो हो provide करते हैं तो इसमें example आपके हैं pineus का example है इसमें जो pine होते हैं pineus bees कोंब होते हैं pineus cheese कोंब होते हैं और इसमें psychus का भी एक example है psychus होता है और देवदार भी होता है इसमें यह आपके gymnos sperm होते हैं जैसे आप chill का वो देखते हैं वो जो इसका कोन होता है उसमें आपको seeds जो हैं वो बिल्कुल बाहर को आपको असानी से दिख जाते हैं तो यह gymnos sperm ऐसे होते हैं जिसमें नेकर सीर्ट जो होते हैं gymnos sperm है वो plant जो आते हैं second मैंने बताया आपको angiosperm यह जो angiosperm होते हैं angiosperm को हम flowering plant भी बोलते हैं angiosperm को flowering plant भी बोलते हैं पर अंगियो हो गया यहां पर हिड़न चीप हुए और स्पर्मा सीग होंगे और नहीं होते आर्ड इंक्लोमजरी l다 fruits fruits की अंदर वो होते हैं आपको पता है इंजिस्फर में जो आपका ovary part होता है ovary की अंदर जो आपको पता है ovule बनता है ovule बनता है और ovule बाद में किस में ड्वल्प हो जाता है seed में ड्वल्प हो जाता है और जो ovary होती है वो फिर जब ripened हो जाती है पक जाती है तो वो fruit की formation जो कर देता है तो ये angiosperm में होता है जो florin plant जो होते हैं और जो embryo होता है plant का जो embryo होता है inner seed में seed के अंदर जो embryo होता है तो उसमें cotylidens होते हैं leaf like structure होते हैं जिनको होते है cotylidens cotylidens होते हैं leaf leaves होते हैं जो plant के अंदर जो seed के अंदर जो उसका embryo होता है plant का plant embryo होता है तो उसके अंदर ये cotylidens होते हैं leaf like structure जो होते हैं और जब seed germinate करता है जब seed जो हो germinate करेगा तो ये cotylidens जो हो ड्वल्प होते हैं ये leaves जो वो ड्वल्प होते हैं अब ये cotyledons के basis के उपर भी ये जो angiosperm है they are differentiated into two parts इनको cotyledons के basis के उपर भी two parts में जो वो बांटा गया है कौन-कौन से वो part है देखो cotyledons में अगर तो इसमें एक ही cotyledons निखलता है एक ही leaves अगर निखलता है जब सीर जर्मिनेट करता है तो उसको हम बोलते हैं monocotyledons या monocot monocot monocote plant उसको हम बोलते हैं जब एक ही cotyledons जैसे इस तरह से अगर कोई सीड है ना इस तरह से मानो कोई सीड है और यहां से जब यह germinate करता है तो यहां से क्या होगा सिर्फ एक ही leaf जो है यहां से arise होता है एक ही cotylidens जो ही यहां से arise होगा और यही फिर बाद में इतना बड़ा जो हो बन जाएगा एक ही cotylidens यहां पर डॉल पादर होता है तो उसको हम monocotylidens जो हो बोलते हैं और अगर यहां पर 2 cotylidens पैदा होते हैं जब seed germinate करेगा 2 cotylidens अगर पैदा होते हैं तो उसको होते हैं dicotylidens dicotylidens या फिर उसको होते हैं dicot और इसमें इस तरह से यह structure बनता है इस तरह से two leaves जो हैं यहां से arise होगा यहां से इस तरह से और दूसरा जो हो यहां से अराइज हो जाएगा तो जब भी यह seeds germinate करेगा बड़ा एक प्लांट बनाएगा यहां से यह दोनों जो लीवस हैं वो डॉल्ब होते हैं दो कोटिलेटन्स यहां पे डॉल्ब होते हैं इसलिए इनको हमों क्या बोलते हैं तो मोनो कोट का अगर हम example देखें मोनो कोट में देखो कौन कौन से example है आपके और राइस है उसका वीट है सुगर केन है बनाना है यह कुछ example जो मोनो कोट के हैं और डाइकोट में आते हैं आपकी जैसे एपल है मैंगो भी है इसमें कि गडिमट में जाता है यहां से निकलते हैं एपल है मैंगो है और और ओर स्थी में और इसका एग्जाम्पल है और आपका एकशीव नेट ये भी इसका जो एकजाम्पल है डाइकोटिलेडर्स का तो ये था फैन रो गेम्स के बारे में जिसका एंजियो सब्सक्राइब है और जीम्नस परना और फिर मोनोकोटिलिदन्स और डाइकोटिलिदन्स है तो आज के लिए बस इतना ही थैंक यू करें